बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि का असर पूरे प्रदेश में हुआ है। मौसम की बेरुखी ने किसानों की मेहनत पर पानी फेर दिया है। ओलावृष्टि ने फसलों को तबाह कर दिया है। तस्वीरें बताने के लिए काफी हैं कि कैसे गेहूं और सरसों की फसल का बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है। लेकिन प्रदेश की मनोहर सरकार ने परेशान किसानों को राहत देने के लिए बड़ा कदम उठाते हुए किसानों से अपील करते हुए कहा कि बेमौसमी बरसात और ओलावृष्टि के कारण हुए फसली नुकसान की जानकारी क्षतिपूर्ति पोर्टल पर अपलोड करें किसान, जिससे फसलों के नुकसान का आकलन किया जा सके। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि क्षतिपूर्ति पोर्टल पर किसान अपनी फसलों में हुए नुकसान की जानकारी 15 मार्च 2024 तक अपलोड कर सकते हैं। दरअसल क्षतिपूर्ति पोर्टल पर किसानों को पहले खुद जानकारी अपलोड करनी होती है, जिसके बाद राजस्व अधिकारी सर्वे करते हैं और फिर किसानों के बैंक अकाउंट में फसलों के नुकसान का मुआवजा दिया जाता है। आपको बता दें कि मुआवजा उन्हीं किसानों को मिलेगा जिनका रजिस्ट्रेशन मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर दर्ज है। बीते दिनों प्रदेश में जमकर बरसात और ओलावृष्टि हुई, जिससे तकरीबन प्रदेश भर में गेहूं और सरसों की फसल बुरी तरह प्रभावित हुई। खेतों में पानी लग गया, कई खेतों में ओलों की सफेद चादर बिछ गई, जिससे गेहूं की खड़ी फसल गिर गई। सरसों के साथ ही अन्य फसलों के हालात भी ऐसे ही रहे। ऐसे में मनोहर सरकार ने किसानों को बड़ी राहत देते हुए किसानों से क्षतिपूर्ति पोर्टल पर नुकसान के ब्यौरा दर्ज करने के लिए कहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, SuryaSamachar।